नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल जननायक जनता पाटी के जिला ध्यक्षेव पूर्फ चेर्मैन अमीर चावला के बेटे की फोर्चुनर गाड़ी की गन प्वैंट पर लूट तीन बदमाशों ने दिया घटना को अंजान देरात्री सिर्सा के बनाला रोड सित रेस्ट हाउस के पास लाल बती चोक की घटना पुलिस ने दो बदमाशों को किया काबू एक पिस्तोल वे 24 जिंदा कार्तुस बरामत पुलिस मुट भेड में काबू किये दो मेंसे एक बदमाश घायल गायल बदमाश को किया ग्रोहा मेडिकल कॉलेज ड्राफर लूटी गई फोर्चुनर गाड़ी पुलिस द्वरा पीछा करने पर चोटाला संग्रिया नाके पर पलती गाड़ी तीसरा बदमाश फायरिंग करके हुआ फरार और इसी के साथ देखिए पलपल की है खास शिपोर् मेरे पास 12 बजे का फोन आया हमारे मेरे बेटे के कजन का वो उन्हें फोन किया कि इस तरह हमारे से गाड़ी छीन लेगी है लाल बती चौप पे क्योंकि यह हमारे गर से सिरफ पचास मिटर की दूरी है यह जो डेड लाइट है पी डेवली रेस्ट हॉस तो बेटा गर के ल तो एक दम यह नीचे उतरे करन नीचे उतरा और उतके पुछ अब क्या बात है तुन्हें टकर क्यों मारी इमिजेटली उसमें से तीन बंदे निकले उनका अत्मेरी वालवार थे वो गाड़ी सनेज करके ले गे दो तो इनकी गाड़ी में बैठ गे एक जो जिस गाड़ी म में वो आये थे लुटे रहे उनको जाके ओड़ा में पकड़ लिया वहां पे पुलिस और इस में फारिंग भी होई है और रात को में दो बजे करीब पता लगा कि वो दूसरी गाड़ी जो अमारी गाड़ी चीनी गई थी वो गाड़ी चोटाला संग्रिया बाइपास पे एक्सिडेंट हो गई है उसमें एक सीरियस है एक पुलिस पर फारिंग करता हुआ बाग गया और उसको यहां रेफिर किया हुआ है अगरवा सीविल होस्पिटल में तो मैं कि हर जगा बैरी केस्ट लगाए जाएं क्योंकि इस जिले में अब अपराद बहुत बढ़ रहा है और विशेशकर इदर से ही आते हैं या बोर फाजिल का और यह संग्री और और मांगर से क्रिमिनल आते हैं और क्राइम करके चले जाते हैं यह गाड़ी सनेचिंगी बहुत जिलताने में